हर हर महादेव दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Shashi's Tadka Kitchen में। आज मैं आप सभी के लिए पेड़े की रेसिपी लेके आई हूँ। ये पेड़ा आपको कहीं नहीं मिलने वाला, यानी कि मार्केट में भी नहीं मिलने वाला है, ये घर पर ही मिलेगा आपको। तो ऐसा शुद्ध और देसी पेड़ा आपको खाना है तो आप घर पर ही इसको बनाइए और त्योहारों को एंजॉय करिए।
सस्ते में ये घर पर
ढेर सारे पेड़े बन करके आपके तैयार हो जाते हैं, मार्केट से भी अच्छा और बिल्कुल नरम मुलायम, इतना कि मुंह में जाते ही घुल जाएगा। तो चलिए बनाते हैं ऐसा शुद्ध देसी पेड़ा जो घर पर कुछ ही सामग्री से बन करके तैयार हो जाता है। चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर स्टील का मैंने कढ़ाई ले लिया है और इसमें पहले घी लगा लेना है अच्छे से। तो कढ़ाई के चारों तरफ आप अच्छे से घी लगा लीजिए। घी लगाने के बाद इसमें डेढ़ लीटर मैंने दूध लिया है। तो फुल फैट यहाँ पर दूध मैंने डेढ़ लीटर लिया है। डेढ़ लीटर दूध से ही एक किलो पेड़ा आपका बन करके आराम से तैयार हो जाएगा। तो गैस का फ्लेम ऑन कर लेंगे और हाई फ्लेम पर शुरुआत के हमें इसको पंद्रह से बीस मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पकाना है। और यहाँ पर मैंने एक कटोरी भर करके चीनी लिया है, यानी एक कप मैंने चीनी लिया है। मीठा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा बता दे रही हूँ, कर लीजिएगा। आपको अगर कम मीठा खाना पसंद है तो आप कम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि डेढ़ लीटर के हिसाब से आप इसमें एक कप चीनी डालिए। शुरुआत में हम चार चम्मच चीनी डाल देंगे और डाल करके अच्छे से चला लेंगे। और यहाँ पर आप सब देख सकते हैं चार चम्मच मैंने चीनी का इस्तेमाल कर लिया है। बाकी चीनी जो है हम तीन बार में अभी डालेंगे। जैसे ही दस मिनट दूध उबल जाएगा तब हम फिर चीनी इसमें थोड़ा सा डालेंगे और फिर से इसको दस मिनट के लिए पकाएंगे। तो ऐसे ही करके मैंने देखिए तीन बार चीनी डाल दिया है। जब आपका इस तरीके से आधा दूध रह जाए पक करके तब इसमें आप पूरा चीनी डाल दीजिए। इसी तरीके से अगर आप इसमें कम चीनी यानी आधा कप अगर मीठा डालना चाहते हैं तो आपको एक साथ मीठा बिल्कुल भी नहीं डालना है, यानी थोड़ा-थोड़ा करके आप तीन से चार बार चीनी डालिएगा। हलवाइयों जैसा अगर आप नरम मुलायम मुंह में घुल जाने वाला पेड़ा बना करके तैयार करना चाहते हैं घर पर तो ये ट्रिक अपनाना पड़ेगा, यानी चीनी एक साथ बिल्कुल भी नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके थोड़ी-थोड़ी देर पर आपको चीनी डालना है। जब दूध आपका इस तरीके से गाढ़ा हो जाए तब गैस का फ्लेम मीडियम कर दीजिए और जब दूध आपका इस तरीके से और गाढ़ा हो जाए तब गैस का फ्लेम लो कर दीजिए। अब लो फ्लेम पर आराम से इसको एकदम बिल्कुल कढ़ाई छोड़ने तक पकाना है। तो देखिए यहाँ पर ये कढ़ाई छोड़ने लगा है। अब क्या करना है, लास्ट में इसमें एक चम्मच खाने वाले चम्मच के जितना ही घी डाल देना है।
घी डालने का रीज़न ये है कि एक तो पेड़े में अच्छी सी शाइनिंग आ जाएगी और पेड़ा आपका थोड़ा सा सॉफ्ट भी हो जाएगा। अब गैस का फ्लेम बंद कर देना है घी डालने के बाद और बस इसको कुछ देर यानी तकरीबन पाँच मिनट के लिए ऐसे ही लगातार गैस का फ्लेम बंद करने के बाद चलाना है। पेड़ा बनाना बिल्कुल आसान है, बस ध्यान दीजिए छोटी-छोटी बातों को। जब आप दूध डालें तो चीनी जो है आपको एक साथ बिल्कुल भी दूध में नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके डालना है। दूसरा ये कि जब आपका थोड़ा सा दूध गाढ़ा होने लगे तब आप गैस का फ्लेम मीडियम कर दीजिए और जब उससे भी गाढ़ा हो जाए यानी कि कढ़ाई छोड़ने लगे तब आप गैस का फ्लेम लो कर दीजिए। जब आपका दूध मावे के टेक्सचर में आ जाए तब समझिए ये पेड़ा बनाने के लिए परफेक्ट है। तो बस इसको अच्छे से ठंडा कर लीजिए। पाँच मिनट चलाने के बाद आप इसको चाहें तो फ्रिज में भी रख सकते हैं। तो मुझे जल्दी था इसलिए मैंने इसको तकरीबन बीस से पच्चीस मिनट के लिए फ्रिज में रख दिया था। ऐसे ही कढ़ाई के साथ ही मैंने रख दिया था। तो देखिए अच्छे से ये जम गया है बिल्कुल, अब पेड़ा बनाने लायक हो गया है। तो क्या करेंगे, जैसे ही ये जम जाए इस तरीके से तो इकट्ठा कर लीजिए और खूब मसलते हुए जैसे आप आटे का डो लगाते हैं वैसे ही अच्छे से खूब मसल मसल करके इसको डो फॉर्म में ले आना है। मसलने से क्या होगा, थोड़ा सा इसमें वाइटनेस भी आ जाएगा और जो दानेदार हमारा मावा बन गया है और वो दाना ख़त्म हो जाएगा और बिल्कुल पेड़े के फॉर्म में ये डो लग करके हमारा तैयार हो गया है। तो जब इस तरीके से डो आपका तैयार हो जाए बिल्कुल चिकना, तब पेड़ा बना लीजिए इससे। तो देखिए छोटे-छोटे पोर्शन लेने हैं और इस तरीके का मेरे पास किचन टूल्स है और इसको इस तरीके से आप दबा दीजिए तो देखिए पेड़े के ऊपर आपका एक अच्छा सा डिज़ाइन तैयार हो जाएगा। आपके पास अगर पेड़ा बनाने वाला मोल्ड है डिज़ाइनदार तो उससे भी बना सकते हैं, नहीं तो आप फोक ले लीजिए या किचन का इस तरीके का कोई टूल्स है या आपके पास कोई ढक्कन है जिस पे डिज़ाइन बना हो या आपके पास बहुत से सारे किचन में सामान होते हैं तो आप उससे भी पेड़े के ऊपर डिज़ाइन दे सकते हैं। तो मेरे पास ये है तो मैंने इससे खूब अच्छा सा डिज़ाइन दे दिया है इस तरीके से। तो देखिए छोटे-छोटे पेड़े तरीके से पेड़े बनाते जाना है और रखते जाना है प्लेट में।
इसी तरीके
पेड़े मेरे सभी बन गए हैं। तो इसके ऊपर से आप चाहे तो चांदी का वर्क लगा सकते हैं या फिर आप केसर के धागे भी लगा सकते हैं या फिर ऐसे भी रहने दे सकते हैं।
मैंने इसके
ऊपर से चांदी का वर्क थोड़ा-थोड़ा लगा दिया है ताकि देखने में ये अच्छे लगे। तो लीजिए कितना सॉफ्ट और मुलायम ये पेड़ा बन करके तैयार है हमारा। ऐसा पेड़ा मार्केट में भी आपको नहीं मिलने वाला है। घर पर शुद्ध देसी पेड़ा आप बनाइए, यकीन मानिए बहुत स्वादिष्ट लगता है ये पेड़ा। डेढ़ लीटर दूध से हमारा एक किलो पेड़ा बनकर के तैयार हो गया है।
अब मार्केट से मत मंगाइएगा महंगे मिठाई, घर पर ही सस्ते में बनाइए। मिलावटी मिठाई खाने से तो अच्छा है कि शुद्ध देसी तरीके से घर पर ही बना लिया जाए। तो फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, bye bye.